यूरिन करते समय अगर आपको ये पांच लक्षण दिखाई दें तो आपको तुरंत सावधान होने की ज़रूरत है। हो सकता है कि शरीर में किसी तरह की कोई समस्या हो जिसके लिए आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेना ज़रूरी है। यूरिन करते समय यानी कि पेशाब करते समय अगर आपको इस तरह की पांच समस्याएं दिखाई देती हैं तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क ज़रूर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, welcome back. मैं आपकी होस्ट संतोष मधु, एक सर्टिफाइड डाइटिशियन और एक नेचुरोपैथ। अगर आपको भी इस तरह की पांच समस्याएं दिखाई दे रही हैं तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है और आज के इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। ये एक अवेयरनेस वाली वीडियो है क्योंकि कई बार छोटी-छोटी समस्याओं को हम इग्नोर करते रहते हैं और यही छोटी समस्याएं आगे जा कर के बड़ा स्वरूप लेती हैं जिसके लिए हमें काफ़ी सारे नुकसान हमारी सेहत को देखने के लिए मिलते हैं। सबसे नंबर वन पर आती है, अगर आपको यूरिन करते समय जलन महसूस हो रही है तो यकीन मानिए ये आपके किडनी में इन्फेक्शन होने का ही एक लक्षण है, जिसके लिए लंबे समय तक इसका इलाज ना कराने से आपकी किडनी डैमेज हो सकती है या फिर ये आपकी समस्या बढ़ सकती है, जिस समय तक यूरिन में जलन रहने की वजह से आपको इन्फेक्शन बढ़ेगा, जिसकी वजह से यूरिन कम आएगा। यूरिन कम आने की वजह से आपके पेट में दर्द और मरोड़ महसूस होगी और यूरिन वापस यानी कि यूरिन से रिलेटेड जो टॉक्सिन्स होंगे वो वापस किडनी में जाएंगे, जिससे किडनी का इन्फेक्शन बढ़ेगा। तो अगर आपको ऐसी कोई समस्या दिखाई दे रही है तो ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी ज़रूरी है। नंबर टू पर आता है, अगर आपको बार-बार यूरिन आता है और रुक-रुक कर आता है तो ये भी एक बहुत गंभीर समस्या है। हो सकता है कि आपकी किडनी में पथरी की दिक्कत हो जिसकी वजह से ये समस्या आपको हो रही हो, या फिर हो सकता है कि किडनी में सूजन की दिक्कत हो जिसकी वजह से आपको यूरिन बार-बार आ रहा है और ठीक से नहीं आ रहा है। तो ऐसे में भी आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए क्योंकि बार-बार रुक-रुक कर यूरिन आना किडनी में किसी तरह की समस्या होने का ही एक संकेत देता है। लेकिन शुरुआती समय में आप क्या कर सकते हैं, पानी की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। हो सकता है इस वजह से यानी कि डिहाइड्रेशन की वजह से भी कई बार जो है यूरिन कम आता है, तो ऐसे में आपको ज़्यादा पानी पीना चाहिए। अगर फिर भी आपकी ये समस्या सॉल्व नहीं होती है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, क्योंकि हो सकता है कि आपकी किडनी में आपको पथरी है या फिर सूजन की वजह से इस तरह की समस्या आपको देखने के लिए मिल रही है। नंबर थ्री पर आता है, अगर आपके यूरिन का कलर जो है वो अचानक से चेंज हो गया है, बहुत डार्क येलो हो गया है, तो ये यूरिन में इन्फेक्शन होने का एक लक्षण होता है और ये सीधे-सीधे कई बार जो है डायबिटीज़ की तरफ भी इशारा करता है। अगर आपको जो है बहुत लंबे समय से बहुत डार्क कलर का यूरिन आ रहा है और साथ में उसके झाग भी दिखाई दे रहे हैं तो ऐसे में हो सकता है कि आपको ये डायबिटीज़ की शुरुआती लक्षणों में से हो। ऐसे में तुरंत डॉक्टर की सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। लंबे समय तक इस तरह की समस्या रहती है तो उसे इग्नोर बिल्कुल ना करें।
चौथे नंबर पर आता है अगर यूरिन से बहुत ज़्यादा स्मेल आती है तो ये भी यूरिन में इन्फेक्शन होने का ही एक लक्षण होता है और डायबिटीज़ के शुरुआती लक्षणों में से एक है। तो अगर आपको इस तरह की कोई दिक्कत है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना ज़रूरी है। पांचवी जो कि बहुत ही गंभीर समस्या है, यूरिन में ब्लड आना। ये तब होता है जब आपकी किडनी में इन्फेक्शन की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इसलिए धीरे-धीरे करके आपके जो यूरिन है उसमें ब्लड आने लगता है। तो ये बहुत ही गंभीर समस्या है। अगर आपको इस तरह की दिक्कत हो रही है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो किडनी का इन्फेक्शन बनके आपकी किडनी को डैमेज भी कर सकता है। तो इस तरह के अगर 5 लक्षण आपको दिखाई दे रहे हैं या इन 5 में से भी कोई एक लक्षण लंबे समय से आपके साथ है तो आप डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें, क्योंकि किडनी की किसी भी तरह के इन्फेक्शन की वजह से ही ये समस्याएं आपको देखने के लिए मिलती हैं। ये शुरुआती लक्षण हैं, इन्हें इग्नोर बिल्कुल ना करें। उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर मिलूंगी किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बेहद ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.